Hello students, this is the third part and last part of the chapter India after Independence. हमारा लास्ट लास्ट टॉपिक में हमने ये डिस्कस किया था कि इंडिया की कौन कौन सी नेबरिंग कंट्रीज़ हैं जिसके साथ इंडिया के रिलेशनशिप हैं सिंस फ्रॉम Independence और इसमें ने आपकी नेक्स्ट कंट्री है Myanmar. India has her long historical relationship with Myanmar since centuries. अगर हम देखें इंडिया के जो uh, इत, अगर इतिहास में जाके देखें, पुराने समय में देखें, तो तब से इंडिया के रिलेशन जो है, संबंध जो हैं वो म्यांमार कंट्री के साथ हैं। It culturally exchange including Buddhism and the Burmese script. तो एक तरीके से हम इस देश के साथ कल्चर एक्सचेंज करते हैं अपने देश का, और वो अपने देश का हमारे साथ कल्चर एक्सचेंज करते हैं। जैसे कि बुद्धिज़्म कल्चर हो गया और बर्मीज स्क्रिप्ट। बर्मीज स्क्रिप्ट का मतलब हो गया स्टूडेंट्स, क्योंकि बर्मा आपका म्यांमार का पुराना नाम जो था वो बर्मा था, पहले से बर्मा बुलाया जाता था, अब नया नाम इसका म्यांमार है। तो स्क्रिप्ट का मतलब होता है स्टूडेंट एक तरीके की कोई भी रिटन फॉर्म में कोई भी चीज़, कोई स्क्रिप्ट का मतलब ये होता है जैसे कोई पिक्चर हो सकती है या कोई लेखन हो सकता है, तो स्क्रिप्ट हम उसको कहते हैं। तो बर्मीज़ स्क्रिप्ट या बुद्धिज़्म, इस तरह के कल्चर्स का एक्सचेंज चलता रहता है दोनों देशों के बीच में। Myanmar formerly Burma was a province of British India under the British ruler. तो एक तरीके से जो म्यांमार है, जिसे पहले बर्मा के नाम से बनाया बुलाया जाता था, वो ब्रिटिशर्स के अंडर रह चुका था। ये ब्रिटिशर्स के कब्जे में ही था, उनके अंडर में आता था जब ब्रिटिशर्स इंडिया में रूल कर रहे थे। And it was separated in 1937, और उसके बाद फिर 1937 में इसका सेपरेशन हुआ इंडिया से। India establish diplomatic relation with Myanmar independence from Great Britain in 1948। तो जब 1948 में म्यांमार का Independence हुआ, उसे आज़ादी मिली, तो इंडिया ने अपने रिलेशन इस देश के साथ डिप्लोमेटिक रिलेशंस क्रिएट कर लिए। डिप्लोमेटिक का मतलब होता है स्टूडेंट जैसे कूटनीति, बहुत ही सोच समझ के जब हम आ, काम करते हैं उसे हम डिप्लोमेटिक कहते हैं। तो इंडिया ने अपने रिलेशंस इस देश के साथ मेंटेन करके रखे, बना के रखे। India provided the support when Myanmar struggle with the regional insurgencies, और uh, साथ ही साथ इंडिया ने म्यांमार की मदद भी करी जब म्यांमार काफ़ी स्ट्रगल से जूझ रहा था, अपने आप को स्टैब्लिश करने की कोशिश कर रहा था, तो भारत ने काफ़ी मदद भी की। The overthrow of the democratic government by the military of Myanmar led to strain in ties. Since 1993, the government began establishing the cordial relation between the two countries. और साथ ही साथ बीच में एक ये भी टर्म आया था कि यहाँ पर जो डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट थी वो ख़त्म हो गई थी और मिलिट्री ऑफ म्यांमार, म्यांमार में मिलिट्री रूल स्टार्ट हो गया था और डेमोक्रेसी बिल्कुल डिस्ट्रॉय हो गई थी, ख़त्म हो गई थी, जिसकी वजह से इंडिया और म्यांमार दोनों देशों के बीच के रिलेशंस में थोड़ी सी दिक्कतें आई। फिर उसके बाद 1993 तक आते आते गवर्नमेंट, इंडिया की गवर्नमेंट ने, गवर्नमेंट दोनों देशों की गवर्नमेंट ने आपस में अच्छे कॉर्डियल रिलेशन मतलब अच्छे संबंध दोबारा से बना बनाए। नेक्स्ट हमारी नेबरिंग कंट्री है वो है Bhutan. Bhutan had became a protectorate of British India in 1910।
तो भूटान एक उस तरीके का आपका देश होता था, आप कह सकते हैं, जो कि ब्रिटिशर्स उसके ऊपर पूरा कंट्रोल रखते थे। और प्रोटेक्टोरेट का मतलब होता है that is control and protected by another, मतलब एक ऐसा कोई राज्य या दे आप कह सकते हैं कोई ऐसा इलाका या कोई ऐसा देश जो किसी और के अंडर में आता है, कंट्रोल कोई उसको और कर रहा है और उसको प्रोटेक्शन दे रहा है। तो भूटान भी उन्हीं में से एक था कि ब्रिटिशर्स इसको कंट्रोल कर रहे थे और उसको प्रोटेक्ट करते थे। It had signed a treaty that allow the Britishers to guide it foreign affair and defence. और एक ट्रीटी साइन की गई थी, एक पेपर वर्क समझ लीजिए साइन किया गया था ब्रिटिशर्स के द्वारा, भूटान ने किया था ब्रिटिशर्स के साथ, जिसमें ब्रिटिशर्स जो थे एक तरीके से भूटान को गाइड करते थे, सलाहकार की तरह काम करते थे। भूटान के जितने भी काम काज होते थे, जितने भी फॉरेन अफेयर मतलब कि दूसरे देशों के साथ कैसे काम करना है, डिफेंस जो उसका है, जो भी उसकी आर्मी नेवी का जो भी काम है, तो इसमें गाइड करने का काम भूटान को कौन करते थे, ब्रिटिशर्स करते थे। In later year, Bhutan was one of the first to recognize India independence in 1947. Bhutan and India joined the Treaty of Friendship on August 8, 1949. और साथ ही साथ फिर इंडिया के साथ भूटान, भूटान ने इंडिया के साथ एक ट्रीटी साइन की, ट्रीटी ऑफ फ्रेंडशिप, दोस्ती की एक ट्रीटी, समझौता कह सकते हैं या दोस्ती कह सकते हैं, फ्रेंडशिप ही कहेंगे, समझौता नहीं कहेंगे, ट्रीटी साइन करी और 1949 में की। और इस ट्रीटी में क्या कहा गया, इस ट्रीटी में ये कहा गया कि दोनों देश, दोनों नेशन जो हैं पीस मतलब शांति बना के रखेंगे और दोनों देश एक दूसरे के इंटरनल अफेयर मतलब कि उनके देश में जो भी काम हो रहा है उसमें कोई भी इंटरफेयर नहीं करेगा, एक दूसरे के देश के कामों में कोई भी इंटरफेयर नहीं करेगा। Bhutan continued to let India guide it foreign policy and both nation consulted each other closely on the foreign and defence affair. और भूटान ने कंटिन्यूड रखा, ये जारी रखा कि इंडिया एक तरीके से गाइडर की तरह काम करता रहेगा, इंडिया को, इंडिया भूटान को गाइड करता रहेगा, ताकि भूटान जितनी भी फॉरेन पॉलिसीज़ बना रहा है या जितने देशों के साथ काम कर रहा है तो वो अच्छे से कर सके। और दोनों देश आपस में एक दूसरे से कंसल्ट करेंगे, हर राय बात करेंगे जब भी वो कोई भी फॉरेन मतलब कोई भी विदेशी आ, काम करने जा रहे हैं या कोई भी व्यापार करने जा रहे हैं या बिजनेस या कोई भी तरीके की पॉलिसी अडॉप्ट करने जा रहे हैं। और डिफेंस अफेयर का जो भी काम है, डिफेंस में हमारी आर्मी नेवी सब कुछ आ जाता है, तो उससे रिलेटेड कोई भी काम है तो दोनों देश आपस में कंसल्ट करेंगे, मतलब एक दूसरे से सहमत मतलब बातचीत करेंगे। इस ट्रीटी की वजह से दोनों देशों के बीच में फ्री ट्रेड मतलब आसानी से ट्रेड मतलब व्यापार, इस ट्रीटी ने ये बढ़ावा दिया कि दोनों देश आपस में फ्री होकर ट्रेड कर सकें, व्यापार कर सकें और एक्स्ट्राडिक्शन कर सकें। एक्स्ट्राडिक्शन का मतलब होता है कि जैसे किसी भी देश में कोई अपराध हुआ है और वहाँ पे कोई गिरफ्तार किया गया, तो अगर वो उस देश का नहीं है, किसी दूसरे देश का है, तो उस देश को सौंप दिया जाएगा। Hand over a person accused of crime to the jurisdiction of the foreign state where the crime was committed, मतलब जिस जगह पे क्राइम हुआ है उस जगह पर मतलब उस पर्सन को सौंप देना। फॉर एग्जाम्पल अगर मान लीजिए कोई भी पर्सन है और मान लीजिए अगर वो भूटान से बिलोंग करता है और उसने कोई अपराध किया और उसने कोई क्राइम किया, इंडिया में क्राइम किया और उसके बाद वो भूटान चला गया, लेकिन इरिस्डिक्शन का मतलब ये हो गया, एक्स्ट्राडिक्शन का मतलब ये हो गया कि एक्स्ट्राडिक्शन के तहत आपको उस पर्सन को इंडिया की गवर्नमेंट को हैंड ओवर करना होगा, क्योंकि वो अपराध उसने इंडिया में किया है। और प्रोटोकॉल, प्रोटोकॉल का मतलब होता है स्टूडेंट्स एक ऑफिशियल प्रोसीजर, एक तरीके से एक पूरा नियम तरीके से हर चीज़ फॉलो करना। तो ट्रीटी की वजह से ये सारी चीज़ें पॉसिबल हो पाई। India strengthened the 1949 treaty with Bhutan and sign a new treaty of friendship in 2007. Uh, उसके बाद इंडिया ने अपने रिलेशन भूटान के साथ और अच्छे किए और 2007 में 2007 में एक नई ट्रीटी साइन की। अब इस नई ट्रीटी में क्या कहा गया? New treaty replace the provision requiring Bhutan to take India guidance on foreign policy with border sovereignty. जैसे कि पुरानी ट्रीटी में ये था कि भूटान को इंडिया से गाइड लेनी पड़ती थी, मतलब एक तरीके से उनकी सलाह लेनी पड़ती थी, ये हमारा या इंडिया एक तरीके से मार्गदर्शक की तरह भूटान को सलाह देता रहता था कि उसको फॉरेन अफेयर्स, जो फॉरेन पॉलिसीज़ है या जिससे किसी भी फॉरेन कंट्री के साथ जुड़ना है तो वो कैसे काम करेगा। लेकिन अब ये जो नई ट्रीटी ऑफ फ्रेंडशिप बनी है इसमें भूटान को कोई ज़रूरी नहीं है कि इंडिया से गाइडेंस लेगा, वो अपने काम खुद कर सकता है। It also stated that Bhutan will not require to obtain India permission for the import of arm. साथ ही साथ इस ट्रीटी में यह भी कहा गया कि भूटान को ज़रूरत नहीं है वो इंडिया से परमिशन ले इस बात की, अगर भूटान को हथियारों का इंपोर्ट करवाना है, आर्म्स मतलब हथियार, अगर उसको हथियार का इंपोर्ट करवाना है तो उसको इंडिया की परमिशन की ज़रूरत नहीं है। और 2008 में इंडिया के उस समय जो प्राइम मिनिस्टर थे वो डॉक्टर मनमोहन सिंह थे, वो भूटान गए और उन्होंने भूटान की डेमोक्रेसी को काफ़ी सपोर्ट किया, काफ़ी उसका, उसकी सराहना, सराहना की। और इंडिया ने अलाउड किया सोलह एंट्री एंड एग्जिट पॉइंट, मतलब भूटान, भूटान के जो लोग हैं वो, जो भूटान के व्यापारी हैं, जो ट्रेडर्स हैं, मर्चेंट्स हैं, वो भूटान, वो ट्रेडिंग कर सकते हैं, ठीक है, दूसरे देशों के साथ विद द अदर कंट्रीज़। तो इंडिया से जो 16 एंट्री, मतलब इंडिया में आने और जाने के जो 16 पॉइंट्स हैं उसके लिए इंडिया ने परमिशन दे दी किसको, भूटा, भूटानी ट्रेडर्स को, जो भूटान, जो भूटानी है और व्यापार कर रहे हैं। तो इंडिया से जो भी 16 एंट्री पॉइंट्स हैं इंडिया में आने के 16 रास्ते और जाने के जो पॉइंट है, एग्जिट मतलब जाने के पॉइंट, उसके लिए इंडिया से परमिशन भूटान को मिल गई। प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ने अपनी फॉरेन ट्रिप के लिए जो पहला देश चुना था वो भूटानी था। He had inaugurated the Supreme Court complex in Bhutan and also promised to help the Bhutan in the development of information technology and digital sector.
तो साथ ही साथ हमारे जो माननीय प्रधानमंत्री जी हैं नरेंद्र मोदी जी, उन्होंने भूटान से ये उन्होंने सुप्रीम कोर्ट कॉम्प्लेक्स ये भूटान में इनाग्रेट किया, मतलब इसका इनाग्रेशन किया और साथ ही साथ भूटान से ये प्रॉमिस किया, ये प्रॉमिस किया, ये वादा किया कि वो भूटान की इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी IT sector को डेवलप करने में मदद करेंगे और भूटान के जो जो भी डिजिटल सेक्टर है उसको भी डेवलप करने में भूटान की मदद करेंगे। Next, sources. A large number of sources such as newspaper, government document, writing of leader, journalist and social workers are available for the study of post-independence. तो स्टूडेंट्स, अगर हमें इंडिया की जानकारी चाहिए कि इंडिया इंडिपेंडेंस से से पहले कैसा था, उसको पढ़ उसको जानने के लिए हमारे पास बहुत सारे सोर्सेस हैं, माध्यम है। जैसे हम उस ज़माने के न्यूज़पेपर्स पढ़ सकते हैं, गवर्नमेंट के सरकारी विभाग के डॉक्यूमेंट्स देख सकते हैं, महान महान लीडर्स की राइटिंग देख सकते हैं या सोशल वर्कर्स के काम देख सकते हैं, जर्नलिस्ट के द्वारा लिखी गई कोई चीज़ पढ़ सकते हैं। तो ये बहुत ही आसानी से ईजिली अवेलेबल है और बहुत ही रिलायबल, मतलब ये विश्वसनीय है और ये हमें मदद करते हैं इंडिया की हिस्ट्री में जानकारी हासिल करने के लिए। और आज का इंडिया, अब हमारा इंडिया आज़ाद हो चुका है स्टूडेंट, तो इंडिया अब कैसा है? फिफ्टींथ अगस्त 2015 में इंडिया ने अपना 68 इंडिपेंडेंस डे मनाया था। तो अब हम देखते हैं कि जब इंडिया इस समय इंडिपेंडेंट था और तो अब इंडिया में कौन-कौन से चेंजेस आ गए हैं। इंडिया अब यूनाइटेड है, एक है, डेमोक्रेटिक कंट्री है और डेमोक्रेटिक का मतलब है कि हमारे यहाँ जो भी गवर्नमेंट बनती है that is chosen by the people, मतलब हम अपना रूलर खुद चुनते हैं इलेक्शन के माध्यम से। हमारे यहाँ जनरल इलेक्शंस होते हैं और हमारे यहाँ लोकल इलेक्शंस भी होते हैं। There is a free press और साथ ही साथ प्रेस को काम करने की आज़ादी है। हमारा जो जुडिशरी है, जो हमारे न्यायालय हैं, जो भी हाई कोर्ट, सुप्रीम कोर्ट, वो इंडिपेंडेंट है, मतलब वो अपना इंडिपेंडेंट तरीके से काम कर सकते हैं। और अलग-अलग भाषा में बोलने वाले लोग और अलग-अलग धर्म को फॉलो करने वाले लोग लोग जो हैं वो एक साथ रहते हैं। इससे जिससे कि हमारे देश की यूनिटी पे, एकता पे कभी कोई असर नहीं पड़ा है। और हमारे देश का जो एग्रीकल्चर सेक्टर है, जो एग्रीकल्चर प्रोडक्शन है, वो भी काफ़ी बढ़ चुका है। इंडस्ट्रीज़, तरह-तरह की इंडस्ट्रीज़ यहाँ आ चुकी हैं। इंडिया ने काफ़ी ग्रोथ हासिल कर ली है, काफ़ी प्रोग्रेस हासिल कर ली है आईटी सेक्टर में भी। और कुछ शहर जैसे कि बैंगलोर, हैदराबाद, पुणे, यहाँ पे अगर हम देखें तो यहाँ पे आईटी सेक्टर ने काफ़ी डेवलपमेंट कर लिया है। आईटी सेक्टर का मतलब स्टूडेंट हम यहाँ पे कंप्यूटर से रिलेटेड कंपनीज़ की बात कर रहे हैं। India economy is growing rapidly. India की जो इकोनॉमी है, जो अर्थव्यवस्था है, वो काफ़ी ग्रो कर चुकी है। इतने सारी सक्सेस उपलब्धियों के बाद भी बहुत सारे चैलेंजेस जो हैं हमारे देश के आगे अभी भी खड़े हुए हैं। जैसे कि हमारे यहाँ देखिए स्टूडेंट्स, बहुत सारे चैलेंजेस हैं, कास्ट, जेंडर, वेल्थ, मतलब जाति हो गया, जेंडर, लिंग भेदभाव हो गया, वेल्थ पैसा कुछ लोगों के पास बहुत है, कुछ लोगों के पास कुछ भी नहीं है।
Despite of constitutional guarantee the Dalit continue to face problem. हमारे संविधान ने तो दलितों को बहुत सारी सुविधाएँ दी हैं, लेकिन उसके बाद भी आज भी हमारा दलित वर्ग जो है बहुत सारी प्रॉब्लम्स को फेस करता है। Clashen clashes of have occurred between different religious group. अलग अलग धार्मिक ग्रुप में देखिए लड़ाइयाँ होती रहती हैं। गुजरात के 2002 के दंगे इसका एक एग्जाम्पल भी है। वुमेंस, महिलाएँ भी बहुत सारी प्रॉब्लम्स को झेलती हैं, जैसे कि जेंडर बाइसनेस, लिंग भेदभाव जो होता है। हमारे यहाँ सामाजिक बहुत सारी ईविल कुरीतियाँ चल रही हैं, जैसे कि फीमेल इन्फेस्टिसाइड मतलब कन्या भ्रूण हत्या, डाउरी सिस्टम, दहेज प्रथा, ये अभी भी हमारे देश में है और कई पार्ट में इसको फॉलो किया जाता है। इंडिया वर्ल्ड का सेकेंड मोस्ट पॉपुलस कंट्री है, दूसरा सबसे ज़्यादा पॉपुलस कंट्री है। पॉपुलस कंट्री मतलब हमारे यहाँ पॉपुलेशन बहुत ज़्यादा है और अगर विश्व में देखें तो हमारा स्थान कितना है, सेकेंड है, दूसरा है। तो इतनी ज़्यादा ह्यूज पॉपुलेशन की वजह से क्या होगा, हमारे देश के रिसोर्सेज के ऊपर असर पड़ता है। The gulf between the rich and the poor has not decrease. तो जो अमीर और गरीब का जो भेद, जो अंतर है वो अभी भी नहीं मिट पाया है। साल जैसे जैसे बढ़ते चले आ रहे हैं ये अंतर बढ़ता चला जा रहा है। और some part of India and some group of people have benefited greatly from economic development. हम ये कह सकते हैं कि हमारे कुछ ग्रुप्स ऐसे हैं, कुछ वर्ग ऐसे हैं स्टूडेंट, जो ग्रुप या कुछ ऐसे सेक्शंस हैं जिनको इस इकोनॉमिक डेवलपमेंट की वजह से बेनिफिट तो मिला है, आराम तो मिली है, लेकिन सेम टाइम पे हमारे देश में पॉवर्टी है, गरीबी है, अनएम्प्लॉयमेंट है, बेरोज़गारी है, इलिटरेसिटी जिसमें असाक्षरता जिसे हम कहते हैं, जो पढ़े लिखे लोग कम हैं, तो ये सारी प्रॉब्लम्स जो हैं अभी भी हमारे देश में हैं। और are some of the problem that are yet to be eradicated. और ये कुछ ऐसी प्रॉब्लम्स हैं जिन्हें हमें अपने देश से जड़ से उखाड़ के फेंकना है। The chapter is over and now we will do the exercise part. Exercise number 1, choose the correct answer. The first Home Minister of India was answer C, Vallabhbhai Patel. Number 2, the instrument of accession was signed between India and answer A, princely state. Number 3, Junagadh was a small princely state in Gujarat. Number 4, the Indian Constitution was completed on 26 November 1949. The Planning Commission was set up in 1950. Exercise number B, fill in the blanks. Number 1, on first, 1st October 1953, the state of Andhra Pradesh was created. Hari Singh was the ruler of Kashmir at the time of independence. On 15th August 2015, India celebrated its 68th Independence Day. Number 4, the French returned their Indian territory to India in 1954. The NAM held its first conference at Belgrade, Yugoslavia in 1961. Students, you have to complete the exercise part in your book. The chapter is over. Thank you.